नमस्कार दोस्तों, Madhur Saras चैनल पर आपका स्वागत है। आजकल socialmedia पर वायरल है भगवान श्री राम की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तस्वीरें। वाल्मीकि ramayan और शास्त्रों में वर्णित विवरणों के आधार पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सहारे भगवान श्री राम की कोई एक इमेज बना देना वैसा ही है जैसे समुद्र में से सबसे सुंदर मोती निकाल लाने की दावा करना। ये कैसे स्वीकार किया जाए कि सोलह अठारह साल की उम्र में भगवान श्री राम ऐसे ही दिखते थे? ये तो साधारण बात है कि जैसी छवि भगवान श्री राम की मेरे मन में है वैसे मेरे परिवार के मन में नहीं होगी, और मेरे जानने वाले या संबंधियों के मन में भी अलग-अलग छवि होगी। इसी तरह से युगों युगों से करोड़ों हिंदुओं के मन में भगवान श्री राम की अलग-अलग छवियां होंगी। फिर हम एक छवि को ही सच कैसे मान सकते हैं? और भला गढ़ी हुई छवि वो पूर्णता कैसे पा सकती है, जबकि हम सदियों से अपनी सृजनशीलता और कल्पना से एक छवि बनाने में डूबे हुए हैं, लेकिन फिर भी सफल नहीं होते। ऋषि वाल्मीकि के राम कालिदास के राम नहीं, और कालिदास के राम भवभूति के राम नहीं, भवभूति के राम कंब के राम नहीं, और तुलसीदास के राम इन सब के राम नहीं, और निराला के राम तुलसी के राम नहीं, और हम कोटि कोटि लोगों के कोटि कोटि राम हैं। सबने अपनी अंतर्दृष्टि से उन्हें देखा और सबने अपनी कल्पना की है और अपनी श्रद्धा से उन्हें चित्रित करते और मिटाते रहे हैं। फिर भी एक संतोष ना हुआ, एक प्यास ना मिटी। फिर एकदम से कोई ये कह दे कि ये भी तुम्हारे राम हैं। इक्कीस साल के राम ऐसे ही दिखाई देते थे, तकनीक उन्हें ऐसा ही देखती है। तो युगों युगों से हमारे देखे और अनदेखे राम का क्या होगा? उन राम का क्या होगा जिन्हें हम अपनी श्रद्धा से रूप देकर अपने हृदय में बसाते रहे हैं और तब भी कोई रूप ना दे सके हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनी इस छवि को स्वीकृत करने में बड़ा संकट और संशय है। पहले बात तो यह छवि सुंदर होकर भी बेमेल और उपयुक्त सी दिखाई पड़ती है। एक आधुनिक सिनेमाई चॉकलेटी सा चेहरा सामने आता है जो राम तत्व से कोसों दूर है। ramayan पर बने धारावाहिक और फिल्म यहीं चूक खा जाते हैं। भला उस राम को कोई कैसे रूप दे जिसको रूप देने में महाकवियों में कोई एक मत न हुआ। ramayan की सफलता इस बात में नहीं है कि वो राम के चरित्र में किसी एक विशेष एक्टर को निरूपित करती है, बल्कि इसमें है कि वो राम तत्व का निरूपण कैसे करते हैं। राम तत्व का सिनेमाई निरूपण संभव ही नहीं है। राम जितने सगुण हैं उतने ही निर्गुण भी हैं। उनके रूप के हजारों मान हैं, लेकिन किसी एक उपमान की सर्वमान्य स्वीकार्यता नहीं है। जिस इमेज को राम की एक अनन्य छवि कहकर प्रचारित किया जा रहा है, वो किसी को भी भला क्यों स्वीकार हो, और वो तो शास्त्र सम्मत भी नहीं है। भगवान श्री राम के किसी एक रूप की एक छवि की सर्व स्वीकार्यता संभव ही नहीं है। यह बात एक साधारण से साधारण Hindu भी समझ सकता है, क्योंकि प्रत्येक Hindu के मन में उसका अपना एक अलग ही राम है। भगवान श्री राम की एआई से निर्मित इस फोटो को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें भगवान श्री राम का रंग बदला हुआ है। भगवान ने जनेऊ और कुंडल धारण नहीं किए हुए हैं। ये इमेज एक वेबसाइट से निर्मित एक साधारण इंसान की फोटो लग रही है। आजकल के मनुष्य जैसे हम और आप दिखते हैं, जिसने हम सबको इस सृष्टि को बनाया है, क्या हम उन्हें बना सकते हैं? ramcharitmanas में बताया गया है कि राम का वर्णन, राम की सुंदरता का, राम के रूप का वर्णन ब्रह्मा जी तक नहीं कर सकते थे। इतने सुंदर थे हमारे राम जी। इंटरनेट टेक्निक्स यूज़ करिए, पर भगवान को तो छोड़ दीजिए। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिखें।
ललाट पे शोभित।